ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे। मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको किसी भी प्रकार की परीक्षा यानी कि एग्ज़ाम्स में सफलता प्राप्त करने के लिए एक बहुत ही सरल और आसान लेकिन आजमाए हुए उपाय के बारे में बताने जा रही हूँ। इस अत्यंत कठिन महामारी के काल में छात्र अत्यंत परेशान है और पढ़ाई में उनका मन नहीं लग रहा है, क्योंकि एग्ज़ाम्स के बारे में अनिश्चितता छाई हुई है। इसीलिए छात्रों को पढ़ाई पर कंसंट्रेट करना बहुत ही मुश्किल लग रहा है। इसीलिए मैंने इस सबसे सरल उपाय की जानकारी इस वीडियो में दी है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। यह एक बिना मंत्र या पूजा विधि का संख्यात्मक यंत्र उपाय है, जिसे कोई भी व्यक्ति बिना परेशानी से पाँच मिनट के अंदर कर सकता है। अब मैं आपको इस यंत्र उपाय के बारे में बताने जा रही हूँ, ध्यान से सुनिए। आगे मैंने एक सोलह अंकों का संख्यात्मक यंत्र दिखाया है। उस यंत्र को सफ़ेद रंग के कागज़ पर लाल रंग के स्याही के पेन से लिखना है। लाल रंग के स्याही का बॉल पेन भी इस्तेमाल किया जा सकता है। यंत्र लिखने के बाद उसे लैमिनेट करके अपने जेब में या बटुए में भी रखा जा सकता है, या उसे लाल रंग के तावीज़ में या किसी भी रंग के धातु के लॉकेट में भरकर एक लाल रंग के धागे में डालकर उसे अपने गले में धारण किया जा सकता है। ऐसा करने से छात्र का आत्मविश्वास बढ़ जाएगा, परीक्षा का भय दूर हो जाएगा और पढ़ा हुआ याद आकर उसे अच्छे मार्क्स मिलेंगे। यह उपाय सर्व छात्रों के लिए लाभदायक साबित होगा, खास करके जो छात्र परीक्षा के वजह से बेचैन और चिंतित है। इस संख्यात्मक यंत्र का उपाय अगर छात्र पूरे आत्मविश्वास के साथ और श्रद्धा से करेगा तो उसे एग्जाम्स में ज़रूर अच्छे मार्क मिलेंगे।
अब मैं आपको यंत्र कैसे बनाना है वह बताने जा रही हूँ। मैंने एक सफ़ेद रंग के कागज़ पर लाल रंग के स्याही के पेन से एक स्क्वायर निकाला है और उस स्क्वायर के अंदर छोटे सोलह स्क्वायर्स निकाले हैं और उसमें कुछ अंक लिखे हैं। अंक तो मैंने अंग्रेज़ी में लिखे हैं, अगर आप चाहे तो उन्हें हिंदी में या अपने मातृभाषा में भी लिख सकते हो। अब मैं आपको अंक सुनाने जा रही हूँ, ध्यान से सुनिए। Seventy three, eighty one, two, eight, seven, three, seventy eight, seventy six, eighty, seventy four, nine, one, four, six, seventy five and seventy nine. यंत्र के बाजू में छात्र का नाम लिखना है। इस यंत्र के अंग्रेजी आर्टिकल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।